Hello, I am doctor Varun Wasil. हमने एक FROZEN SHOULDER का वीडियो बनाया था जिसका आपने बहुत अच्छा रिस्पांस दिया और उसी के बेस पे, आपकी क्वेरीज के बेस पर हम ये वीडियो लेकर आए हैं जिसमें आपकी सबसे इम्पॉर्टेंट क्वेरी थी कि हमें shoulder pain होता है पर वो FROZEN SHOULDER नहीं है, वो shoulder pain आपको rotator cuff injury की वजह से है। और इस वीडियो में मैं उसी इंजरी के रिलेटेड कौन सी एक्सरसाइज करके आप उसको ठीक कर सकते हैं उसके बारे में हम बात करेंगे। आप सब में से कॉमन क्वेश्चन था कि हमारा किसी सर्टेन एंगल पर जब shoulder मूव करता है तो पेन होता है या हमें नाइट पेन होता है। तो उसमें क्या होता है, rotator cuff injury में rotator cuff muscle चार ग्रुप ऑफ मसल होता है जिसमें infraspinatus, supraspinatus, teres minor और subscapularis होता है। ये मसल का काम होता है डायनामिकली shoulder को स्टेबल करना। जब भी मूवमेंट करते हैं तो ये सारे मसल्स shoulder को स्टेबल करते हैं। अब इस स्टेबिलिटी में जब भी हिंड्रेंस होती है या वो टीयर होने की वजह से या गिरने की वजह से जब थोड़े से उसमें रप्चर हो जाता है, स्वेलिंग हो जाती है, तो ये पेन होता है किसी सर्टेन एंगल पर। उसमें से सबसे इम्पॉर्टेंट है supraspinatus tendonitis. अब उसी के बारे में मैं आपको एक्सरसाइज बताऊंगा और आपको उसकी एकदम से इलाज बताऊंगा। अगर आपको रात को सोने के टाइम प्रॉब्लम आ रही है, shoulder में पेन हो रहा है या किसी एंगल पे shoulder की मूवमेंट में पेन होता है, तो आप आइसिंग करें। रात को आइसिंग सोने से पहले 10 मिनट के लिए करें, ये आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगी। सेकंड आता है पोस्टीरियर कैप्सूल का स्ट्रेच। उसमें हमें इस तरह हाथ को रख के, मान लीजिए मेरा राइट हैंड shoulder जो कि प्रॉब्लम में है, तो उसको मैं आगे रख के अपने लेफ्ट हैंड से राइट हैंड की रिस्ट पकड़ के इसको इस तरह से स्ट्रेच करूँगा। इस स्ट्रेच से ये पोस्टीरियर कैप्सूल थोड़ा सा स्ट्रेच होना शुरू हो जाता है और हमारी मूवमेंट को रिलैक्स करता है। Supraspinatus का काम होता है हमारी first 15 degree of abduction shoulder को लेके जाना। उसमें हमें स्ट्रेंथनिंग कैसे करनी है, अब इसको दीवार के साथ प्लेस करके इसको उस तरफ, दीवार की तरफ एक हल्का सा पुश देना है और उसे वहीं पे रोकना है। इसको हम एबडक्शन की आइसोमेट्रिक एक्सरसाइज बोलते हैं, जिसको हम 10 सेकंड होल्ड करेंगे और उसके बाद रिलैक्स करेंगे। फिर से उसी एंगल पे लाकर दीवार को पुश करते हुए 10 सेकंड होल्ड और 5 सेकंड रिलैक्स। इससे हमारी shoulder एबडक्शन की जो मूवमेंट है उसमें स्ट्रेंथनिंग होगी, supraspinatus मसल और हमारा जो टेंडन है वो स्ट्रेंथन होना शुरू हो जाता है। नेक्स्ट आएगा हमारा थेराबैंड के साथ हम इसकी स्ट्रेंथनिंग कैसे कर सकते हैं। थेराबैंड होल्ड कीजिए और उसके बाद अपने shoulder को हल्का सा इंटरनली रोटेट कर दीजिए, यानी कि थंब हल्का सा डाउनवर्ड्स, और इसको एबडक्शन की तरफ लेके जाइए।
ये स्ट्रेंथनिंग करने से हमारा shoulder एबडक्शन इम्प्रूव हो जाता है और पेनफुल आर्क सिंड्रोम से हमें रिलीफ मिलता है। इसको कम से कम 10 टू 15 रेपिटेशंस लाकर उसके बाद वन मिनट का रेस्ट दीजिए और अगेन हम ऐसे दो सेट करेंगे। rotator cuff injury में इन्फ्लामेशन के बाद हमारी इंटरनल रोटेशन काफ़ी लिमिटेड होनी शुरू हो जाती है। उसके लिए हमें एक एक्सरसाइज टॉल के साथ उसकी रेंज ऑफ मोशन कैसे इंक्रीज़ कर सकते हैं वो हम देखते हैं। पेनफुल shoulder के लिए टॉवल को इस तरह से प्लेस करके अपने इस हाथ में पकड़िए। जैसे कि मेरा ये राइट हैंड जो है ये मान लीजिए प्रॉब्लम वाला shoulder है और इसकी इंटरनल रोटेशन के लिए मैं अपने लेफ़्ट हैंड के shoulder को यूज़ करूँगा राइट हैंड को ऊपर करने के लिए। ये मूवमेंट करने से हम अपनी एक्सरसाइज को और इंटरनल रोटेशन को इंक्रीज़ कर सकते हैं। ये मूवमेंट आपके लिए हमेशा पेन फ्री होनी चाहिए। अगर इसको करते हुए पेन आता है तो अपनी लिमिट को थोड़ा सा कम कर दीजिए। अब rotator cuff strengthening for external rotation के लिए हम ये टॉवल अपनी एल्बो और अपने एब्डोमेन के बीच में रखेंगे और ये वेट कफ वन के जी या टू के जी जैसा कि आपको सूटेबल हो उसको होल्ड करके, ये वेट कफ हम यहाँ टाई भी कर सकते हैं पर मैं होल्ड करके आपको समझाऊंगा। इसको होल्ड करके आर्म को इस तरह लिफ्ट कीजिए। ये हमारी एक्सटर्नल रोटेशन को ओपन करेगा और स्ट्रेंथन करेगा। टॉवल बीच में रखने का पर्पज़ ये भी होता है कि कुछ कुछ लोग एल्बो उठा लेते हैं और फिर एक्सटर्नल रोटेशन करते हैं, जबकि ये मूवमेंट गलत होता है। टॉवल बीच में प्लेस करने से हम इसको एक फर्मली एक्सटर्नल रोटेशन में एक स्टेबल फॉर्म में लेके जा सकते हैं। ये एकदम क्लीन एक्सटर्नल रोटेशन होगी। अब कुछ लोगों को जो supraspinatus tendonitis में एक्यूट इन्फ्लामेशन होती है और पेन थोड़ा ज़्यादा होता है, वो खड़े होकर एबडक्शन नहीं कर सकते, तो उनके लिए हमें लाई डाउन, एक साइड पर लाई डाउन जो कि नॉन पेनफुल shoulder है उस तरफ लाई डाउन होंगे और पेनफुल shoulder से पहले वो चेक करेंगे कि वो फ्रीली बिना वेट के अपनी आर्म उठा पा रहे हैं कि नहीं। अगर वो इस चीज़ में कंफर्टेबल हैं तो 500 ग्राम से लेकर 1 केजी का वेट लेकर वो अपनी स्ट्रेंथनिंग फॉर एबडक्शन इस साइड लाइंग पोजीशन में कर सकते हैं। इसका बेनिफिट ये होगा कि ग्रेविटी की हेल्प से उन्हें पेन कम फील होगा, पर वो मूवमेंट अपनी normally range of motion maintain कर सकेंगे।
इससे मसल वेस्टिंग बच जाती है और मसल अपना काम रेगुलरली करता रहता है। अब कुछ लोगों में हमारा जो फॉरवर्ड shoulder पोस्चर होता है उसकी वजह से एक्सिस, जो कि सब एक्रोमियल स्पेस होती है जहाँ पे रोटेटर कफ टेंडन फंसना शुरू करता है, वो एक्सिस कैसे चेंज हो जाता है। जब हमारे shoulder फॉरवर्ड होते हैं तो वो क्या करता है, जो ग्लीनॉइड कैविटी है वो आगे को शिफ्ट हो जाती है। और जब भी हम अपने shoulder की आर्म मतलब आर्म को साइडवेज रेज करते हैं या हम जो जिम में अबव हेड वेट उठाते हैं अबव हेड, उसमें वो सब एक्रोमियल स्पेस में इरिटेशन बढ़ जाती है जिससे स्वेलिंग हो जाती है और रोटेटर कफ टीयर होने का सबसे बड़ा कारण ये होता है। उसकी इरिटेशन को रोकने के लिए जब भी एक्सरसाइज करें तो shoulder को पहले पीछे की ओर लेके जाएं ताकि वो एक्सिस ग्लेनॉइड कैविटी जो है वो shoulder हेड के साथ एक पैरेलल एक्सिस में रहे, ताकि हम अपनी आर्म को इजीली साइडवेज मूव कर सकें। उसके लिए हमें एक स्ट्रेच होगा जो पेक्टोरल मसल्स को और shoulder बैकवर्ड्स के लिए हेल्पफुल होगा। पेक्टोरल मसल्स और shoulder को बैकवर्ड्स लेके जाने के लिए अपनी दहलीज़, यानी कि जो हम घर के दरवाजे की दहलीज़ होती है, उसमें एल्बो के साथ एक हाथ इधर और एल्बो के साथ, यानी कि ये एल्बो इस तरह 90-90 डिग्री का एंगल बनाएगी, उसके साथ आप इस तरह एडजस्ट करिए और अपने वेट को वॉक स्टैंडिंग पोजीशन में आगे की ओर शिफ्ट कीजिए। ऐसा करने से आपको ये फ्रंट जगह पे shoulder पे स्ट्रेच फील होगा, ये आपके शोल्डर्स जो टाइट होते हैं उनको बैकवर्ड्स लेके जा सकेंगे और आपका एक्सिस बिल्कुल करेक्ट हो सकता है। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और आपकी जो क्वेरी थी shoulder pain को लेकर उसका आपको आंसर मिल गया होगा। आपकी हमें बहुत सारी क्वेरीज आ रही हैं जो कि हमें बहुत अच्छा लग रहा है उसको अटेंड करना। मैं इसी तरह आपकी हर क्वेरी को ईमेल के ज़रिए, वीडियोस के ज़रिए और कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर उसका रिप्लाई करूंगा। और आगे भी आप हमें कमेंट के ज़रिए या आप मुझे ईमेल करके अपनी क्वेश्चंस और पूछ सकते हैं, जिसको मैं डिस्क्रिप्शन में हमारा ईमेल एड्रेस आपको दिया हुआ है। इस वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और हमारा चैनल Sukoon physical therapy subscribe कीजिए।